जोहार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Exam Helper पे। दोस्तों आज हमने झारखंड के प्रीवियस क्वेश्चन लेकर के आया हूं, जो झारखंड में जेपीएससी और जेएसएससी में पूछे जा चुके हैं, उनके पंद्रह प्रश्नों को लेकर के आया हूं। ठीक है, तो चलिए देर किए बिना शुरू करते हैं आज के पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्न व्याख्या के साथ, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट कर रहा था कि नहीं सर आप व्याख्या के साथ बताते तो अच्छा रहता, बेहतर होता। तो चलिए आज से मैं आप लोगों को पूरा व्याख्या करके सारे क्वेश्चंस को बतलाऊंगा। तो देर किए बिना शुरू करते हैं आज के प्रश्न को। पहला प्रश्न है, पालकोट आश्रयणी किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है दुमका, गुमला, हजारीबाग, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो पालकोट आश्रयणी जो है वो आपका गुमला जिले में है, जिसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ नब्बे में। ठीक है, और यह गुमला में है, गुमला जिले में है पालकोट आश्रयणी। और इसमें हम देख लेते हैं हल्का सा, कभी-कभी प्रश्न पूछता है कि पालकोट आश्रयणी जो है इसमें प्रमुख वन्य जीव कौन-कौन से हैं। तो इसमें प्रमुख जो आपका होगा वो होगा तेंदुआ। ठीक है, तेंदुआ है और जंगली भालू है। आगे ऑप्शन में दिया हुआ है हजारीबाग, तो हजारीबाग में भी एक अभ्यारण्य है जिसका नाम है हजारीबाग वन्य अभ्यारण्य, जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छिहत्तर में, जिसको हम लोग नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, झारखंड में वर्षा आश्रित चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? देखिए ये भी एग्जाम जेपीएससी में पूछा गया है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन है रामगढ़, चतरा, बेतला, हजारीबाग। तो झारखंड में जो आश्रित, वर्षा आश्रित चावल अनुसंधान केंद्र है दोस्तों, ये आपका हजारीबाग में स्थित है। ठीक है, वो जगह का नाम है डेमोटांड़। ठीक है, डेमोटांड़ में स्थित है। डेमोटांड़ जो है वो हजारीबाग और रांची हाईवे पे ही बगल में ही है। ठीक है, ऑन रोड पे है। अगला प्रश्न है, झारखंड में लोकसभा सीटों में अनुसूचित जनजाति के लिए कितने पद आरक्षित हैं? ये भी जेपीएससी में पूछा गया है। ऑप्शन है फाइव, नाइन, सेवन, सिक्स। तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका फाइव। ठीक है, इसको समझ लेते हैं हल्का सा। झारखंड में लोकसभा की टोटल सीट है चौदह और राज्यसभा का टोटल सीट है छः, मिला देंगे तो संसद का टोटल सीट हो गया आपका ट्वेंटी। ठीक है, अगर पूछा जाए क्वेश्चन में कि झारखंड में संसद के लिए कितने सीट हैं तो उसका सही आंसर होगा आपका ट्वेंटी। लेकिन अब देखते हैं कि चौदह लोकसभा सीट है, टोटल सीट कितना है, चौदह है लोकसभा के लिए, जिसमें से पाँच आपका है एसटी के लिए और एक आपका है एससी के लिए। ठीक है दोस्तों, बच गया आपका कितना, चौदह में छः गया तो बचा आठ, आठ जो आपका है वो है जनरल सीट। ठीक है, तो यहाँ से आपका ये भी क्लियर हो गया कि एससी के लिए लोकसभा सीटों में जो है वो है एक, एसटी के लिए पाँच और अनरिजर्व्ड कितना है आठ। अगला प्रश्न को देखते हैं, झारखंड में साक्षरता की दर वर्ष 2011 में कितनी प्रतिशत आंकी गई है? इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है, ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका जेपीएससी में 66.4 ऑप्शंस है, लेकिन अगर देखा जाए तो झारखंड की जो साक्षरता दर है, लिटरेसी रेट है, वो आपका है 67.63 परसेंट। ठीक है दोस्तों, और अगर हम बात करेंगे झारखंड में पुरुष साक्षरता दर की, तो पुरुष साक्षरता दर आपका है 78.45 प्रतिशत। अगर आप बात करेंगे महिला का, तो महिला का है झारखंड में 56.21 प्रतिशत। ठीक है, यानी झारखंड की टोटल साक्षरता दर कितना है? 67.63। पुरुष का साक्षरता दर पूरे झारखंड में है 78.45 प्रतिशत और महिला का आपका है 56.21 प्रतिशत। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, शंख नदी का उद्गम स्थल है। ऑप्शंस हैं गुमला, जमशेदपुर, हजारीबाग, छत्तीसगढ़। तो शंख नदी का जो उद्गम स्थल है दोस्तों वो है आपका गुमला। इसके बारे में देख लेते हैं हल्का सा। तो शंख नदी जो है वो गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड, ठीक है, चैनपुर प्रखंड से निकलती है और इसका जो मुहाना है जहाँ नदी जाके मिलती है, मिलती है दक्षिणी कोयल नदी में। ठीक है, कहाँ मिलती है? दक्षिणी कोयल नदी में। इसका जो टोटल अफवाह क्षेत्र है वो आपका है फोर वन जीरो सेवन वर्ग किलोमीटर। ठीक है, सेवन वर्ग किलोमीटर। तो ये प्रश्न देख लिए हम लोग। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, इनमें से कौन सा राज्य झारखंड का पड़ोसी नहीं है? मध्य प्रदेश, उड़ीसा, बिहार, छत्तीसगढ़। तो देखिए दोस्तों, छत्तीसगढ़ तो झारखंड का पड़ोसी देश है, बिहार भी आपका झारखंड का पड़ोसी देश है। ठीक है, इसके बाद आपका उड़ीसा भी है, मध्य प्रदेश इसका पड़ोसी देश नहीं है। तो आपका सही आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है दोस्तों, मल्लेर किससे संबंधित है? ऑप्शन है सौरिया पहाड़िया, हो, बिरहोर, उरांव। तो देखिए दोस्तों, मल्लेर का जो संबंध है वो है सौरिया पहाड़िया से। ठीक है, क्योंकि सौरिया पहाड़िया के बारे में हल्का सा आप जान लीजिए। सौरिया पहाड़िया झारखंड की एक आदिम जनजाति है। ठीक है, और इसका संबंध जो है वो प्रोटो ऑस्ट्रोलाइड समूह से रखा गया है और इसे सौरिया पहाड़िया को संथाल परगना का आदि निवासी भी माना जाता है। सौरिया पहाड़िया अपने आप को खुद मल्लेर भी बोलते हैं और इनकी जो भाषा है वो है आपका मालतो। क्या भाषा है इनकी? मालतो इनकी भाषा है। ठीक है, और इनकी जो स्थानीय भाषा है जो अपने आप में लोग बोलते हैं अगल बगल में, उसको बोला जाता है कुरवा। क्या बोला जाता है दोस्तों? कुरवा। तो ये समझ गए आप कि सौरिया पहाड़िया का संबंध है आपका संथाल परगना से, और ये संथाल परगना की आदिम आदि निवासी भी इसको कहा जाता है। सौरिया पहाड़िया झारखंड की एक आदिम जनजाति है। इनको प्रजातीय दृष्टि से प्रोटो ऑस्ट्रोलाइट समूह में रखा गया है। इनकी भाषा मालतो है और इनकी स्थानीय भाषा जो है वो कुरवा है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं, मैथन डैम कब एवं किस नदी पर बना है? ऑप्शंस हैं दामोदर, उन्नीस सौ तिरपन में, बोकारो 1955 में, पंचेत 1956 में, बड़ाकर उन्नीस में। तो दोस्तों देखिए, मैथन डैम की जो स्थापना हुई है वो बड़ाकर नदी पे हुई है उन्नीस में, लेकिन कहीं-कहीं आपको मिलेगा उन्नीस भी, ठीक है दोस्तों। तो बड़ाकर नदी पे ही मैथन डैम बना है जो धनबाद में स्थित है। इसके कुछ भाग आपके बंगाल में भी पड़ते हैं और कुछ भाग झारखंड में भी पड़ते हैं। अगला प्रश्न है, किरिंग बापला किस जनजाति से संबंधित है? ऑप्शन है संथाल, बिरहोर, हो और भूमिज, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, किरिंग बापला जो है वो विवाह की एक पद्धति है, ठीक है। और यह विवाह की जो पद्धति पाई जाती है वो संथालों में पाई जाती है। संथाल में टोटल अगर देखा जाए तो आठ विवाह का माने विवाह का प्रकार इन लोगों में है, जिसमें से किरिंग बापला विवाह का जब प्रचलन है वो सबसे अधिक है। किरिंग बापला विवाह में क्या होता है कि यह शादी जो तय की जाती है वो मतलब माता पिता के द्वारा तय की जाती है अगुआ के माध्यम से, ठीक है दोस्तों। अगला ऑप्शन देखते अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। झूम किससे संबंधित है? पहाड़िया, संथाल, बैगा, थारू। तो देखिए झूम का मतलब होता है स्थानांतरित कृषि, जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। यानी जंगल को साफ कीजिए, एक जगह खेती कीजिए, फिर वहाँ पे खेती करके दूसरे जगह जब आप प्लान करते हैं तो वहाँ भी साफ कीजिए और खेती कीजिए, तो उसी को हम लोग बोलते हैं झूम खेती, जो कि पहाड़िया से संबंधित है, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों, अगर आज अभी तक आपने हमारे एंड्रॉयड ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो प्लीज़ आप एंड्रॉयड ऐप को Exam Helper को इंस्टॉल कर लीजिए, जहां पे आपको झारखंड की बेस्ट स्टडी मटेरियल मिलेंगे, जहां आपको JSSC-CGL के लिए ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी मिलेंगे। और अगर आप ऑफलाइन टेस्ट सीरीज देना चाहते हैं तो जो छात्र रांची में रहते हैं वो हमारे centre the learner hub coaching जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपके द्वारा आपको आप लोगों को हमारे द्वारा ऑफलाइन टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है, जिसको आप लोग जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो देर किए बिना आप अगर अभी तक हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। आपको हम चैनल के माध्यम से हर दिन झारखंड के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, जो आगामी जो पिछले परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, उनका मैं पूरे व्याख्या के साथ आप लोगों को एक एक करके बताऊंगा। तो अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन है 9 सितंबर 1850, 18 अगस्त अठारह सौ पैंसठ, 15 नवंबर 1875, इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को मालूम है कि हमारा झारखंड जो अलग हुआ था वो पंद्रह नवंबर, पंद्रह नवंबर 2000 में ही अलग हुआ था, ठीक है, बिहार से। और 15 नवंबर को ही हम लोग क्या करते हैं, झारखंड की स्थापना दिवस को भी सेलिब्रेट करते हैं। और 15 नवंबर को ही बिरसा मुंडा का जन्मदिन है। तो यहाँ पे जो प्रश्न है कि बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था, तो बिरसा मुंडा का जन्म जो है वो आपका हुआ था 15 नवंबर अठारह सौ पचहत्तर को। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, आंधी और ओपर तिपी नाम से प्रचलित विवाह निम्न में से किससे है? ऑप्शन है उरांव, मुंडा, हो, पहाड़िया। तो देखिए दोस्तों, आंधी और ओपर तिपी विवाह का जो प्रचलन है वो हो जनजाति में पाया जाता है। और अगर देखा जाए तो झारखंड में हो जनजाति का जो निवास स्थान है वो सिंहभूम क्षेत्र है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है, घुमकुड़िया निम्नलिखित में से किस जनजाति से संबंधित है? ऑप्शन है हो, मुंडा, संथाल, उरांव। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका उरांव। उरांव क्या होगा सही आंसर? उरांव। यानी धुमकुड़िया जो है उरांव का है। अगर हम बात कर लेंगे हो का, तो हो का जो देखिए धुमकुड़िया क्या होता है, तो इन लोग का युवा गिरह, युवा गिरह को ही हम लोग बोलते हैं धुमकुड़िया। ठीक है, तो उरांव का जो युवा गिरह है वो धुमकुड़िया है। हो की अगर बात कर लेंगे तो हो का जो युवा गिरह होता है उसको उसको हम लोग बोलते हैं गोतीओड़ा। ठीक है, गोतीओड़ा। अब बात करेंगे मुंडा का, तो मुंडा का हम लोग बोलते हैं गीती ओड़ा। बात करेंगे संथाल का, तो संथाल को आप बोलते हैं हम लोग घोटुल। ठीक है, संथाल का बोलते हैं घोटुल। अगला प्रश्न है दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत झारखंड की जनसंख्या है? ऑप्शंस है 2.72 प्रतिशत, फाइव प्रतिशत, टू पॉइंट फाइव प्रतिशत, फोर पॉइंट टू सिक्स प्रतिशत। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका 2.72 प्रतिशत। मतलब 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जो कुल जनसंख्या है उसका झारखंड में जनसंख्या का हिस्सा जो है वो कितना है? 2.72 प्रतिशत। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, झारखंड में कृषि श्रमिकों का प्रतिशत वर्तमान में कितना है? तो अगर देखा जाए अभी वर्तमान में झारखंड में जो कृषि श्रमिकों का प्रतिशत है वो आपका है 45 प्रतिशत। ठीक है, तो ये थे आज के 15 महत्वपूर्ण प्रश्न जो प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। मैं इसी तरह का सीरीज रेगुलर लेकर के आऊँगा। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें और <coughs> इसे आप शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के पास। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।